है स्टштरेंड्स वेज़कम आज का टॉपिक है हमारा स्ट्रैंथ और एंसी लिए तो किसी भी एसीड का स्ट्रैंथ कैसे चेक होता है तो बॉता है एक को बोलते वीक आपका acid कहलाएगा किलियर तो चाहिए आते हैं strong acid पे तो strong acid किसे कहते हैं वैसा acid जो अपना ions completely dissociate कर जाए in aqueous solution उसे हम लोग कहते हैं strong acid किलियर example hydrochloric acid sulfuric acid यह सब कुछ example है जो कि strong acid में considerate किया जाता है किलियर next है weak acid, weak acid किसे कहते हैं वैसा acid जो अपना ions completely dissociate ना कर पाए in aqueous solution उसे हम लोग कहते हैं weak acid किलियर अगर मैं example का बात करूँ carbonic acid and acetic acid किलियर तो यह था आपके लिए एक topic जो कि acid basis and salt chapter का है मैं फिर से एक बार quick revision करा दे रहा हूँ strong acid वैसा acid जो अपना ions completely dissociate कर जाए in aqueous solution और weak acid वैसा acid जो अपना ions completely dissociate ना कर पाए in aqueous solution उसे हम लोग कहते हैं weak acid तो यह था आपके लिए एक छोटा सा topic मैं strong basis और weak basis पर भी वीडियो बना चुका हूँ अगर आप लोग नहीं देखें तो मैं description में link दे दूँगा प्लीज जा करके वहां से देख ले थैंक यू see you next video